आप देख रहे हैं Tezkhabar24 और वक्त है खबरों का। Madhya pradesh के दमोह जिले से बेहद ही हैरत कर देने वाली खबर है। यहां एक सिरफिरे दामाद ने अपने ही ससुर, साली और पत्नी के ऊपर धारदार हथियार से प्राणघातक हमला कर दिया। आरोपी दामाद द्वारा किए गए इस हमले में ससुर और साली की घटना स्थल पर ही मौत हो गई, जबकि पत्नी की हालत इस वक्त नाजुक बताई जा रही है। इधर घटना के बाद आरोपी फरार हो गया है, जिसकी तलाश पुलिस द्वारा की जा रही है। दरअसल घटना से जुड़ी जो जानकारी इस वक्त सामने आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि दमोह जिले के हटा थाना अंतर्गत सनकुइया निवासी मुन्ना लाल अहिरवार का दामाद अल्लू अहिरवार पन्ना से अचानक देर रात ससुराल पहुंचा और घर के अंदर सो रही पत्नी सहित ससुर और साली पर धारदार हथियार से प्राणघातक हमला कर दिया। घटना के दौरान ससुर और साली की घटना स्थल पर ही मौत हो गई, जबकि पत्नी की हालत गंभीर बनी है। हालांकि घटना के पीछे का कारण क्या है यह अभी साफ नहीं हो सका है। घटना की सूचना पर दमोह एडिशनल एस पी शिव कुमार सिंह घटना स्थल का मुआयना कर जिला चिकित्सालय पहुंचे, जहां वारदात के संबंध में जानकारी जुटाई है। इधर देर रात हुई इस घटना के बाद इलाके में सन्नाटा खिंचा हुआ है। पुलिस आरोपी की तलाश में जुट गई है और जगह जगह उसके संभावित ठिकानों में दबिश दी जा रही है।